पाहिशों के भवर में रहता हूँ, मैं करोना के डर में रहता हूँ, देखिए है तयात का आलम, अब मैं हर वक्त घर में रहता हूँ, पूरी दुनिया है डरी डरी, लो भी ना रहें बासे चाओधरी सब को वारी तरफ से, असलाम अलेकुम, वालेकुम, असलाम, आजी, वासे मेरे बंदे ना यही पारश भाय के ही सोज रहे हूंदे, आज मेरी महबब वां दी आज स्क्रीम मैं फ्री खानी, असलाम फिल्म वेखन गया थे, फिल्म जो शेयरा आ गया, उन्नों पुछी जान मिय दूसरे तरफ से, उतरे हो, गया, जो मेरी ता दुनीय भी बाताच मेरी झानी के हो फिरम यह खुर मेरे ताके ड़ मुकित, ओल्म ऑ 맞ना गया इन्दे दास्यों काट दे गरा हैं दे केक में न हमा भारी थे हूज है ! डिल तो बैट गया है इससे पहले के मजीद बैट जाए, इसलिए अपने अज्ग के मैमानों को बलाते हैं जिन को बलाने के लिए हमें अपने दिलों पर हाथ रखना पड़ेगा हमारे पैरे मेमान पाकस्तान तरीक इंस के अमने हैं, मुलतान से और साथ साथ फेडरिल पाहलेमानी सेक्टरी हैं फॉर फाइनाइन्स जनाब जैन हुसेन कुरेशी और उनका साथ देने के लिए हमारी दूसरी मेमान मौडल मौतरमा फाजी आमान विलकम तू दशो जी आज मेरी फेडरिट आई हैं जी मौडल फाजिया जी और एक बहुत ही प्यारा शेर मैं लेकर आएं जी जैन भाई के लिए पे से पीटी आई पे से पार्टी बन गई है पे से पी टी आई पे से पार्टी बन गई है माशाला अब तो इसके पाओं में तखते शाही है ये जो जखीरा अंदोजी है कौन है इसके पीछे किना अंदे के मुफ्तों के हाथों की सफाई है मिटी अगते पानी चुपे मिटी अगते पानी चुपे एसे लेई नून लीक नमानी चुपे तरिडगन वाले तोखे वेचने पानी वेच मदानी चुपे ते थले सारे ओही रखले ने जे तंद तुटी ते तानी चुपे मुझे देख के क्यों शर्माती है चोरी चोरी क्यों मुस्कुराती है हर काम का वादा करके कैसर पी टी अई क्यों मुकर जाती है जो सर और कोई काम होना हो आज कैसर पीया का रोला निकाल के जाना है यह इसकी कई न कोई इसका गोटा फिट कर के जाना है तोड़े किने वे एपिसोड हो गए ने, दसो हजार एक लाइब हो गए ना, मार्शाला हजार एपिसोड से बजारे की एका दुखड़ा है यार इसका ये तो आई तुसी जैन भाई, प्रोग्राम नी करना है, रिष्टा करोना है वैसे फौजिया के अर्ड के अंदर और उने आप पे मजाहिल दागा, आप कोई जवाब देना चाहेंगे ने जवाब देना अपने भाई को, मैंने उसका बसना हल करना अच्छा अगरी कि आपने कहा है कि मैं यहां से बखड़ूँगा प्रॉब्ली को वाँ वाँ इसे बड़ी तबदीली क्या होगी है, वाँ फाजिया कैसी है आप बिल्कुल ठीक, हालाद सही है हालाद तो अभी आपको भी पता है कि थोड़े बहुत जो वाइरस की वज़ा से काम वगईरा हमारे शोज जितने वो तो आगे चले है आपकी वरकिंग लाइफ कैसे इंपक्ट किया? इंपक्ट इस तरह कि जो अभी हम शुकेस था वो भी आगे चला गया है और आगे FPW Fashion Pakistan Week था, Fashion Pakistan Week इन लंडन था वो भी आगे चला गया है, कैनेडा में था वो भी आगे चला गया है सब को शुकर करें, आपकी चला गया है सब्सक्राइशन या कुछ हो गया हम लोग जाए पॉब्लिक में तो हमें इस प्रोग्राम के जरीए ये अवेर्नेस पॉब्लिक को देनी चाहिए ये कि ये इसलिए नहीं है, आप लोग घरों में बैठें, स्टेज सेफ और जितना हो सके हैं, हैंड वाश करें बहुत ज्यादा जरूरी है ये बिल्कुल सही काफ वाजियान है और ऐसा अमूमन नहीं होता कि हम पाकिस्तानी अवाम को ये कह सकें लेकिन आज हम उनको बेदरेग ये कह सकतें कि आप लोग भी अपना हाथ साफ करें बलब चो नहीं वैसे यहाँ खोदी भी करें ना अपना हाथ साफ और उसके लाव एक और चीज़ बड़ी जरूरी है जो कि मेरे ख्याल से लोगों को पता चलनी चाहिए एक तो कुछ जगों पे तो जिस तरह पंजाब के कुछ जगों पे 144 नाफिज हुई भी है और यह कियागे तो यह जो कलेक्टिव सेलफियां भी आप लोग ले रहे होते हैं यह भी उसी के जुम्रे में आती हैं कि अगर आप आट दस लोगे पांच छे सहेलियां अकट्छे खड़े होके सेलफिया ले रही है तो प्लीज उससे भी थोड़ा प्रहेज करें कुछ नहीं होगा सिंगल सेलफिय लगा लें कुछ अरसे के लिए सोशिल मीडिया पे कोई अबाहत नहीं है अगर यह ना हो बिल्कुल ठीक है जी और फादिया ने बहुत अच्छी बात की है कि हमें awareness create करनी है हकूमत जो तदाबीर देती है वो अपनी जगह पे है लेकिन जब तक हम इन्फरादी तोर के उपर खुद इसको consciously नहीं करेंगे हमें वो नताइज नहीं मिलेंगे जो हमें चाहिए आप देखें दुनिया के अंदर दो किसम के मॉडल्स थे ना एक मॉडल था उन मॉमालिक का जिन्नों ने इसको इतना नहीं लिया सीरिसली और आज बहुत सारे मसायल से दो चार हो रहे हैं वो इटली उसके एक बहुत बड़ी एक्जामिल ले उसके बराक्स ऐसे मॉमालिक थे जिन्हों ने पहले दिन से हिफासी तदाबीर ने सिंगापोर है हंग कॉंग है और वहां पे वो इसके उपर काबू पा गए है तो आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि हकूमत ने रिस्रिक्शन जरूर लगाई है लेकिन उनको इन्फोर्स करना हमारे अपने उपर इन्फरादी तोर पे भी हमें जो है इसको कॉंशिस्री कर रहा है इसको एक छुटी नहीं समझ ला कि जैसे नोने ठीक जान देखिये कि जी स्कूल से छुटी हो गई है तो सारी फैमिली को लेकर हम बीच पर चले गई है नहीं फैमिली जरूर कठी करें एक ये मैं बिलकुल नहीं कहता कि कोई मतब़ जेल के अंदर बंदो कर बैठ जाए बट प्रिकॉशन जरूर ले जो आपको हकूमत की तरफ से इन्फरमेशन मिल रही है जो आजकल सोशल मीडिया के उपर बहुत सारी इन्फरमेशन है उसमें जो इसको इसको इस्तमाल करें और अपनी जिन्दगी भी जीए लेकिन मुहताथ हो करें ये भी तो बड़ा एक इभाम पैदा हो चुका हुआ है कि लोग कहतें कि जी जो हकूमत है वो सही बात नहीं बताती और पिर आपको सोशल मीडिया के ओपर इतनी फ्रोटिंग वीडि या बेसिक चीजें हैं भई वो सब बता रहे हैं मतलब वो ही कर ले फॉलो आपकी बात सोफी से ठीक है सोशल मीडिया के जहां बहुत सारे फायदें कुछ नुक्सानात भी है उसे एक बड़ी मज़ार बात है किसी जो सोशल मीडिया पी लिखा वा था कि वो ही दोस्त मेरे जो कल तक कानूनी माहरीन थे अब डॉक्टर बन गई है कल तक जो मईशत और कानून पर तबसरे करते हैं तो आज वो ही डॉक्टर बन गई है बट एक कॉमन सेंस भी एक चीज़ होती है और कुछ ऐसी चीज़ है जो हमें खुद भी अपना जहर लड़ा के हमें पता चलता ह कि जी अगर एक वाइरस है और उस वाइरस को हम वो इनसानी कॉंटेक्ट से जो है बाड़ा है तो हमें उसको मेहदूत करना है सर मेरा दोस्त है करोना था कोई लाज कि अन्दा काली मिर्चा चिछीनी पा के खा मैं अगर फरक नहां पया फिर कि अन्दा आला दिनों बख्षे और उसके लावे एक और चीज़ यह बड़ी एक है कि हमें कन्फूजन उस पर भी बड़ा मिल रहा है कि जी हाथ मिलाना या नहीं इस मसाफ़े के ओपर भी एक बहुत डिबेट चुरू हो गया बड़ा एक कन्फूजन लोगों को हो गए कि कई लोग इस पर भी करते हैं गर नहीं जी यह क्या बात हुई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं बलके मैं तुस्से एक अदम और आगे जाओंगा टेकी में आपने दिखा होगा के टाकी के अधर उन्हों ने अजान का तरिकाकार भी थोड़ा सामाद मैं पढ़ बिल्कूल भूए भी एक हुआ है जो है अलसला जब आप बलाते थे आजान का देने के लिए कि भी सला की तरफ आओ उन्होंने उसको चेंज किया है और उन्होंने का है कि अपने घरों में नमाज पढ़ो अब कोई खुदाना खासता हमारे मजभब को उसे कोई खत्रा नहीं है लेकिन ये वक्त की जरूरत है और वक्त के साथ सा चलना चाहिए मैं कहीं पर पाड़ा था कि उन्हों लिखे कि एक दफ़ा हज़ूर सब्सक्राइब के जमाने में भी ऐसे हुआ था और उन्होंने ये हुकम दिया था कि अब भर में नमाज पढ़े जो हालात है उन हालात के अंदर रहके हमें काम करना चाहिए सदर पाकिसान ने एक बड़ी तवील ट्वीट की है असक्यू पर कि जम्हे की नमाज में आपको कैसे जाना चाहिए और सिर्फ जैन हम ही नहीं हैं बाकी मुस्मे मुमालिक जो हैं उसके अंदर भी यही चीज़ फॉलो की जा रही है यह सिर्फ हमने कोई यह कारनावानी अंजाम दिया यह सब मुलकों के अंदर ही हो रहा है हस पे जरूरत जहां जहां जो जरूरत पढ़ी है चाहिए वो यूएई है साओधिया है यह हर जगह पर उनको सासा जहां पर प्रॉब्लम फेस करनी पढ़ी है वो यह कर रहे है मुझे बता है मैसे आप MNS का भी कोई हो रहा है स्क्रीनिंग वगरा है असेमली में जाने से पहले जी बिलकुल क्योंके मैं प्राइम मिनिस्टर की जो है स्पॉक्स पॉसिंस की टीम उसमें भी हूँ और पिछने जनों हमारी जनुवी मुझाब को लेकि कुछ मीटिंगें प्राइमिस्टर आफिस में होती रही है तो हर बंदा जो पीमो में जा रहा था उसकी और हैसे कर दिया जितनी हमारी स्कैंडिंग कमिटिस की और सब कमिटिस की मीटिंगs थी उनको भी जो है उन्होंने मुल्त भी कर दिया अभी तक तीन हफ्तों के लिए तो असेमली में कोई ही नहीं बड़ा होता तो यह कि आप लोगों की चुटी हो चुकी है कूल के बच्चों के साथ साथ इननी जल्दी साथ चुटी ना कराओ पांच साल आप से वोट लागे आगे हैं मेरे मासी को अब बच्चों के चुटी की गई है इस तरह आप लोगों को भी चुटी दे दी गई है थोड़ार्से के लिए तीन हफ्तों के लिए आपकी ब्रेक आगी है बीच में जिसको आपकेशन नहीं किंसिडर कर सकते हैं वैसे आपकी फौजिया वोट वगएर डालती हैं में यह बताएं वोट मैंने कभी नहीं डाला कितनी गलत बात यह देखें हैं वो साथ थ है अभी उमर नहीं नहीं शनाखती गार नहीं बना वैस बात उनों में कर दिया नहीं ऐसी बाते वैसे चोटे भाईयों को बता होती थी मैं कि मुझे तो इतना शौक नहीं है बस वोट कभी में नी डाला वने पॉलिंटिक्स के तो कोई आपका कोई गिला शिक्वा होता है हकूमते वक्त से मतलब मैं अभी यह देख रही हूं कि बहुत से लोग कह रहे हैं कि जो यह हकूमत आई है उसमें तबदीली नहीं आ र चाहूंगी कि इमरान खान मुल्क के लिए बिलकुल बुरे नहीं है और नहीं वो सोच रहे जो भी जो उन्होंने बात की जो स्पीच की उन्होंने कहा कि मुझे उस चीज से बड़ा वो हुआ कि आगे चलकर हमें उमीद है कि कुछ पॉजिटिव चीजे नजर आएंगी एक एक चीज आपको इतनी खराब मिले और उसको आइस्ता, आइस्ता, आइस्ता करने में टाइन लगता है आपके सवाल का जवाब ये है, अगर उन्हें वोट डाला हो तो तो तहरीक अंसाफ को डालती है क्या ये आपका जवाब होगा कि अगर आप वो डालती तो तहरीक इनसाफ को डालती जवाब भी उनका ये बता रहा है मान नहीं रही इसमें वो रहा तर्दीद करें रहा तिस्तीग हो ये नजर्या तो मंचूर सबके अलग हैं कुछ मुश्तरिक तो सिर्फ बेई मानी हो इजलास या टीवी का टॉक शोहर सुग हो शाम होती है बस बद्दुबानी क्राया कितना हो तो जिस्ट्टी थाउजन मेरे सावना ना मामा पेले देनी कार रहा रहा नगी वल्कम बैक टू मजाकरात फौजी ये बताएं मौडलिंग वो इतने अर्से से आप कर रही हैं अक्टिंग का कभी शौक नहीं होता आपको मैं एक बात बताती हूँ बड़े मज़े की जब मैंने मौडलिंग स्टार्ट की तो मुझे एक्टर बनने का शौक था अच्छा बहुत ज्यादा जब पहला फैशन शो किया मैंने सब ने मुझे कहा कि तुम बहुत अच्छी मौडल बन सकती हो तो मैं मौडलिंग की तरफ चल गी उसमें मतलब इतना इंटरस्ट एंड मज़ा आने लग गया कि मुझे एक्टिंग की तरफ कभी रुजान ही नहीं हुआ अगर आपके दोस्तों गएरा तो बहुत से जो कुलीग्स है वो एक्टिंग भी करते हैं और फ्रेंड्स भी आपको कुछ दिया और का काम देखती है एक्टिंग में बिलकुल काफी पसंद है एक्टिस का काम बहुत अच्छी ची एक्टिस भी आ रही है लाइक सजल अली है एक्राजीज हैं बहुत अच्छी एक्टिस सबा कमर है बहुत अच्छी एक्टिस हैं ये लो और देखें आप कोई टाइम मिलता है थोड़ा सा भी कहीं पे कोई अन्वाइंड करने के लिए वासा चौधरी की सारी फिल्में देखता हूं सरब सर मैं जमना बना रहा हूं तब क्या देखते हूं इसन आपने कभी एक्टिंग की कॉलिज जमाने में थेटर वेगरा के अंदर स्कूल के दोर में सर जो हमारे अन्यूल प्लेज लकास में आपको पता ही है उसमें मैंने किया था दो में लीड रोल किया था तो उसके बाद दिल ना चाहा कभी एक्टिंग कर लेगा वैसी कभी हम सियासत में अपना कोटा पूरा कर लेते हैं पाजी आपने सुना होते है एक ट्रिडिशनल जहन में होता है तो वट वी एक्स्पेक्टिंग किया होंगे कैसे में एक्टिंग क्या होगा बहुत अच्छी बाची दिन से रही मतलब अभी थोड़ी दिल पहले भी हो रही थी मैं इनको क्या पाज मिट चे सारे जिन्दी द बिलकुल सेम है मैंन से यही बात करें लो बिलकुल मेरे पे गए है अच्छी बात बात करके आप अपना और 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 कुछ नहीं करना और आपका पासपूर्ट फ्रीज करवा दे न ऐसे हुए कि आपस में कोई आपकी और इशाद साब की कोई बात पे ना बन रही हो तो और पीछे से कह कि आपको को वीजा कैंसल करवा दिया हो मैं को मुल्क से बाहर जाओंगा तो मैं एदरी बेर है पैसे उन्ते शाह जी मरान खान सान कह रहे हैं मैं देकर मैंने चाड़े के नों कॉंसलर बना दी है तो देखे ना बड़े डिफरेंट किसम के मैंने लगता नहीं है कि एमने होंगे एक दमें एक यंग सा लड़का आगा एक सा आगेगा एमने भी होते हैं यूनो लोग आरे हैं पॉलिक्स में बिल्कुल बड़े लिखे यंग से आरे हैं इतनी प्यारी माजा क्या फौजिया को आप को देखता हूँ अच्छा आप सोचिल मेडिया पे फॉलो भी करते होंगे उनको फॉलो करता हूं ट्यूटर पे आपको पदा था कि आपकी फैन्स इस किसम के हैं मैं तो एंटर हो रही थी मैं गाँ उमर अक्मल शाहिद पता नहीं वो लगे बाद इस शोन के अमर अक्मल को बुरा लगाओगा या किसर पीया को झाला पेली बार यह किसी ने उमर अक्मल आपको काओगा पता नहीं मुझे लगे या आपको लगे नहीं सर्फ लगए जो गया फॉल्स नहीं है और शेयान कोई कमर ड्राइव मार जिखाए le है gummers ऐये मेरे क्लावफ हो गये वो क्या बात करे वह सिंगल है .구요 अगर मेन आतिमाद पूरी हकुमत उटेगा हुआ हुआ नहीं वैसे फोजी आप माशालाब सिंगल हैं तो कैसा जीवन साथी होना चाहिए जिन्दगी में जो आप संद करती हूँ बड़ा परसनल सवाल आप कर रहे हैं यहरार शो में परसनल होता है पर बरकत नहीं पेंदी आप अगर चाहें तो बताना तो आप बता सकती ही वरना यू किन कम्प्लीटली अग्नॉर हैं इसको अग्नॉर ही करने तो अच्छा है आपको जवाब मिल गया अपना फिर आपने क्वेस्चन का अग्नॉर नी किया मुझे की है लास पर बात तो मुझे पर ही आती ही ना की फैदा है मैंने बना हुदा था ना ताड़े हलके जो ताड़े जवाना ना जलम हो रहे हैं बहुत अच्छे है नहीं मैं कैसर पिया की आवाज बुलंद करूं आज़े जो बुलंद करेंगे किदर करेंगे सही फोरुम पर देखिए फोरुम भी दरूरी होता है सर असेम्बली मेरा उठाव दीचे कर इसका मसला हल करने के नहीं मैं जागता करारदाद लानी पड़ेगे तुस्य कर लो तुस्य कर देखिए पूरे करने ने वादा देखिए झाले करेंखिए लिए विए आपको तुका ज़वां मिल गया फौजिया ने बिलकुल इग्णोर कर दिया मैं वैसे पूछना चाहतू नगर जितनी प्यारी है उनको कैसा बसन होता है जितनी में एक आईडियल होता है वोई होई होई वो आपका आइडियल जाना चाहरे है मैं बिलकुल सिंगल है अब सिंगल नहीं है पाइनू मेरे स्लाम करना करें पाइन। पाइन। जाम करें सिंगल है मैं पाइन। यू यू थापी तोड़ करता है यू यू एपये। मैं मैं में स्क्वाओन थाज भॉण आपकाशन। य्लिक यह ची काओ ऑंग यू लास्त नाइड यह शेक्वाओ्या वायरिस दी जबा पूरे दुनिया जफैल गी हाँ सो कम तू दा यूएसे मैं कहा मॉम ज्यादा थे तू आदिया ले पाकिस्तान ही ते किदरे किदरे गी एते थे बरामने सो कम तू दा पाकिस्तान शी से जो के I am कमिंग आरी मेरी मामा मैं फाइव स्टार होटल ते के कमरा ले आए अचा ले ही लिया येस थर्टी थाउजन पाट दे इतना पैसे तुम्हेरे पास कहां से आए नहीं देना ले अचा बुक करवा ले बुक करा है मैं कहा मैं उन्हें ले आके देना बट आई नीड हेल्प तुस्य एक दिन बाद मेरी मामा नो कहना है मामा होटल में अच्छा नहीं लेगता आप घर चले ना पर एक दिन तो बाद मामा कार आज़ेगी तुस्त ही कहना है प्लीज बात सुनो मामा तुम भारी है मैं उन्हें क्यू कहूंगा नहीं, मैं उननों आपने काला जागा, तुसी स्रफ एक वरी कहना है, प्लीज एक वरी मुन कहके बखा दिए लोगा मामा, बात सनो, बात में ही बात कहूंगा, पहले बता कि वो एक दिन कैसे होटल में रहेंगी होटे तुसी मेरी आलप करोगे मैं कासे करोगा मुसलिम लेगे नून का बंदा ने दो में तिलाने चाना मैं मुसलिम लेगे नून का नहीं हूँ क्राया कितना होटे, जिस 30,000 मेरे सावनाना मामा पेले देने का रहा रहा नगी असा बात सुर्ष लोगा यदि पाँपाँ यवर सिंदे में आपने नहीं थागा पिछले चांसे लो गवा बैठे हूं. PTI? I love PTI. बाजी नहीं भी PTI? बाजी जो है, वो मॉडल है. मर्कजी क्यादत है PTI जी. Yes, she looks like a big model. वो जदो हो आएगा. बनके उनते आगे. हाँ. उन्हाने शब दीजन, वो बन गहनम पाकिस्तान. उन्हाने तो चोके ते बाजी दे बुए करे अगे. अजाना आपके पास है, आपने मुझे. वालदा सब आ जाएं, होटल मेरे से में आगे. दोने ना उसे नबर और अडरेस. मैं लब आंगा कि था हूँ. तुम पहुंजाना असेम्बली हौल के बाहर खड़े हो ना होते थे अपने कार्जेनों नहीं मिल दे अजयन भाई येलो मैं दूपाइजाद लाओ जिसे वगए वाओ इदर इसका पांपा हो रहे है देखे दरा ये मैं अपने रहाल होता नो देता है ते इच्छत तारांप वाली न जासमी ने वगये पाकिस्तान चा मेट तो जादा नी किसे नो पछान सभी गलाओ असली ते नकली नोट असली है तुसी तिन्नों नकली है मेरे करा नर्जुन आएंगे मेरे करा नर्जुन आएंगे 31 31 2 3 4 यार इमा ना कोई आल ने क्यों? मैं लगता है स्टॉटे सिवा मेरा है क्यों? यार केड़े पास है भी कियांचे नहीं फोन चुकिया अको फोन नी चुक दे यार फोन करी जारे इमरान खान साब आल गिया ये ड़त तपाग ना मैंने मिल दे सान ये ये लिए लिए ये लिए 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 ल पुछे कौन मैंगे मिया वजा लो निर्गोली कें दी बच्चे ज्यादा ने अंदर गैधरिंग ज्यादा है बार इस हो जाए बार टेंट लागे सकता है यार तो मैं उना आके तुनों दस रड़ गा के यारे ये वाकी सिच्वेशन खराब हो गई है ये महिन लग रही है वो फिर ले ले पही है ये मंदी ये अदा बुरा हाल हो गया है तो डिवाया आघ मेरा लाया है अच्छा माशाले संमलक दार बंदा इमरान खान हो गया तरेली साथी जान भी आजरा पर हात तासी नहीं मलाना तेरा है उत्टर मैं तरेली बुटर आठ मिलाओना ही क्या बाराल एतियाद जरूरी है देखो ना जी जो कुछ भी है थे बीमारी इंटरनेशनल को ते हर बंदा कह रहे है भाई हाथ दोने चाहिए देने हाथ ना मिला कोई गल ने प्यार मबद जारी रहेगा थोड़े दिन हंदी ते गले लेकिन सर घर दी सफाई बहुत जरूरी है यहोना मलेज हर गार्दी सफाई करती है सिद्धा क्या भी तेरी रिष्टेदार ने अच्छा तुम इसको छोड़ो ना में वहार मैठे में यार वहीटी बड़ी फंकार बुलाईनी चजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज अब ना ःती ते में कई TVC वी लेगी है हाँ पी वी ते मॉड़ू है थे बाइजार वे किसी फिल्म चायें ऑँंजजज ये तामल फिल्माची रोने अरे वो फिल्म है नहीं है मैंने यार हाँ ओए ती शात मुद्कुरिशी साथ ने बेटे जैन भाई ने ओ माई गाउड चलो बाठीक है ठीक है को गल ऐसी है के हमें ड्राव ये तो आड़े हुंदे के कोई गाली नहीं है हाँ साथे तो बटा जला सीम केड़ा है तुम्हारे अपरी बात करो सिरुए यार ये नहीं चलाना है फिर लोग पके हो जान दिन यार इस गल दे मैं ते मैं प्यार ना मजाख ना लकिया ते हखुमति मामला ते कोई तदाबिर की टी जा रही है सर अलहम्दो लल्ला तदाबिर की टी जा रही है और मैं ते कहह रहाँ ते तोसी अमल भी करो दोते ते इन्शालला कोई खुफ चpee हडरास पैदा करना दी लोड़ भी ने डरना नहीं लडना है यार मैं जरा कुरेशी साब में लेक फोटू बनाना है जिनसे पस्वीर लेनी होती है उनसे बूचते है यार पिछली फोटज बड़े यंग आये सब ती इद जी करण चलर में खाल नहीं कराया है सब वो नहीं कराते है वैसे भी जाएं नहीं ना कराया करो सर अरसा दरात गुजर गिये है ते सियासद दी मेर बानी है आव तुसी बिश्पएब सर्टो के मने है बैक बनाना नहीं पुसी बैटर सर असर जाहिए मैं फोटज बड़े हैं जी उत वे मैडम भी बनानी है बेसिकली तो सी मेडल दे पढाई जी, मैंनो वेचेंज पाया है चलो, ठीक ही नहीं, कदि यो सकते है, सार तुस्ति जादे मेरे बहान हो ऊँ मैं गार जाके करवाब कारला है उस्मान बुस्दार जंगीतिरीन या माहरा खान माहरा खान हमारे मुल्क का फखर है बागी दोनों कौन है? मैंने अपने हिस्से कि कोटे की सवाल जी जवाब देखी है कोटे की बास कर रहा हूँ सवाल देखों से अंडर गे वल्कम बैक टो मजाकरा जी तो किससे अगास करें? पहले इन से करें स्टार्ट फिर मैं जैन ये बताईए चांद पर जाने के लिए एक रॉकेट या स्पेस शटल के इंदर आ बैटे हैं वाज ओद ने जो नहीं बनाया तो साथ आपके दो सीटे हैं एक आपकी है और साथ एक सीट पर आपकिसी को लेके जा सकते हैं लेकिन जिस शट को आप साथ लेके जाएंगे चांद पर उसके वापस आने के गैरिंटी नहीं है तो इन वेइ ये एक वन वे राइड है उस शक्स के लिए आप वापस आजाएंगे तो किस को चांद पर लेके जाना चाएंगे अपने साथ आप options आपके पास जो हैं वो हैं फियाद अलसन चुहान और मौतरमा फिर्दोस आशिकावान फियाद अलसन चुहान साब को चांद पर लेकर जाना चाहते हैं ये ठीक है ये बताइए एक लिफ्ट में इंटर होएं हैं आप एक के साथ आप सेल्फी लेंगे एक को आप कर्टसी में स्माइल देएंगे और एक को आप कहेंगे के मेरे खियाल से आपका फ्लोर आगया है करोना में लिफ्ट में को घुसना खत्रे से खाली नहीं है उपने मास्ट लगाएं मैं हात में लवाई नहीं रहा किसी को जो नाव आपके पास है वो हैं परवेस खटक, फैसल बौड़ा और डॉक्टर आमिल लियाकत तो ये बताईए के सेलफी किसके साथ लेंगे सबसे पहले तो सेलफी खटक साथ लेंगे परवेस खटक साथ समाइल किसको दे रहे हैं फैसल बौड़ा को समाइल दे देंगे और किनकों कहेंगे कि आपका फ्लोर आगे है? आमिल लेकर साब का फ्लोर काफी देर काया हुए तो आमिल लेकर साब आपका फ्लोर बहुत देर काया हुए किसका फोन आए तो फॉरण उठाएंगे किसका फोन आए तो मेसिज पर जवाब दे देंगे ठीक है तो आज वाज हो इसाब का फिर रखना फोन बंद करके फिलाल साइड पर रखना वो मसरूफ है ना आज कल चांड पर जाने की त्यारी करें और मैडम वाजिया को साथ लेकर जाना पड़ेगर क्यूं? साथ जो बैठी हैं बस वो जहास डूबना नहीं चाहिए वो फिकर नहीं करें उसमें डूबा आखर में लड़का इपर आप तो सेफ हैं फिर पिर पिर जम जम के मराना भी जाना जानी परत पिछ़ा ये बताईए जी डूपटी कश्ती मसवार दो लाइफ जैकेट जैन के पास खानी मही आ गई यह एक आपके अपनी दूसरी दे कर जैन किसी की जान बचा सकते हैं वो दूसरी लाइफ जैकेट दे कर जैन किसी की जान बचाना चाहेंगे आप्शन्स आपके पास जो हैं वो हैं जनाब जहांगीर तरीन जनाब उस्मान बुजदार जहांगीर तरीन साब को बताऊंगा इस मुल्क को भी चीनी की दरुएत है बहुत सारी तालिया एंचे लिए जी फाजिया देख लिए आप ले तो एजी ठीक है जी ये बता दीजिये मजबूरी के तहर तस्वीर बड़ी सी फ्रेम करा के आप भी घर में लगाएंगी रोज सुबा आपकी नज़र उस जाइंट साइस तस्वीरे पड़ेगी किसका चेहरा देखना चाहेंगी उस तस्वीर में इसमे से शान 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 साब आप हैं वो जो के बैठेंगे ये बताइए मैडम टाइटैनिक पर जाने का वक्त दो वियाई पी पास फाजी आपके पास एक आपका अपना दूसरे पर किसी और को साथ लेके जा सकते हैं किसको टाइटैनिक पर अपने साथ लेके जाना चाहेंगी options आपके पास चुहें काहं अलीशा साब और मौलाना फद्ल उरनमान काहिं अलीशा ये देखें उनको जानती है उनको जानती हूँ कराची मेरे टी है Crime आम अलीशा साब का फैन कलब तो है किसको देंगी वो लाइफ जैकेट आप आप्शन्स आपके पास चुहें माहरा खान, वनीजा अहमद और सदफ कामल आपने टफ्स क्वेश्चन कर लिया कि ये तो बस आप मैं इसका जवाब ही नहीं दे सकती क्योंकि सब फ्रेंड्स है तो मैं तो उप्शन की तरफ किसी भी उप्शन की तरफ लेके जा रहा था तर्डा ऊप्शन है थे विसा उनुक बता लगया दे कारपा bी नहीं बेख ली हो नहीं मिख लिए लोना चीक है, सदफ कॉमल की हुई वो लाइब जैकेट इस वाफ दे मैं आप नहीं लेए उन्हों दिवाएए वाफ बता है, आप से करे मैं सवाल दुवारा पूछ लेता हूँ कि आप किसको लाइब जैकेट देंगे? उस्मान बुजदार, जंगी तरीन या माहरा खान? माहरा खान हमारे मुलक का फखर है, उपको देनी पड़ेगी बाकी दोनों कौन है? उफास को लाइब बाकी माचला है, साहिब बाकी हैसियत, साहिब एक्तदार हैं, वो अपना बंदबस कर लएगी मैंने अपने कोटे, मैंने अपने हिस्से के कोटे की सवाल जी जवाब देखी है, कोटे की बास कर रहा हूँ सवाब भी गोट से अंड़ गे? मैंने बैसे क्लेर करना चाहरा हूँ कि बेलकुल वो भाई से हैसियत हैं जो बाकी दो हैं, लेकिन आप वो गलती हुए, उनका जहाज अपना है, बहरी जहाज नहीं है यार वो भी ले सकते हैं अब तो ये अंदर की बाते मुझे नहीं बता हूँ जेन, त्थियों तौषे झाचरण झाचरण चाहरा हूँ पावज नहीं हैं अगे क्रेश चाहरा हसाँ हुए भी प्लाज़ी आपको है बहुत बहुत चुक्रिया है प्लेजरी कारेर सर क्या सना रहे हैं ज़ पर